नमस्कार दोस्तों स्रीज टोपिक चल रहा था और स्रीज टोपिक में दोस्तों इससे पहले हम चार प्रकार पढ़ चुके हैं संक्या स्रेणी के चार प्रकार कौन-कौन से पढ़े दोस्तों हमने सोचिए पहला प्रकारता समांतर संक्या करम दूसरा प्रकारता बढ़ता एवं गड़ता संक्या करम दोस्तों और तीसरा प्रकारता संसंक्या अंतर और चौता प्रकारता दोस्तों बिसंसंक्या अंतर अगे बढ़ते हैं पांचवे प्रकारता की तरफ जिसका नाम है एक सो पत्चीस, एक सो बत्तीस, एक सो पिच्चान में, कुश्चन मार्क्स, दूसरे प्रस्ण की तरह चलते हैं, एक सो सत्तर, एक सो चान्स सट्ट, एक सो ऑठावन, एक सो च्यालिस, हेक सो तीस, प्रस्ण वाचर, तीस रपरस्ण देखते हैं, कि एक सो दस, एक सो पच्पन, एक सो एक क्यान में दोसो अठारा तरश्न बाद चाथ तीन सवाल हैं दोस्तों हमारे पास में और प्रकार का नाम है पहाड़े के रूप में अंतर एक्जाम में जो प्रस्ण आता है दोस्तों उसमें निश्चित रूप से कुछ लिखा नहीं आएगा कि इसमें कौन सा नियम चला है बहाँ पर विल्कुल अपन फ्री हेंड है हमको सोचना ही पड़ेगा कि इसमें कौन सा नियम चलेगा दोस्तों देखते हैं 125 के बाद 132 प्लस कितना हुआ दोस्तों 7 इधर देखे प्लस कितना हुआ है दोस्तों 14 इधर देगे प्लस कितना हुआ है 21 और फिर देखेंगे प्लस कितना हुआ है दोस्तों 28 इस ताथ 1421 28 आगे क्या करें दोस्तों पहाडा बुल रहा है देख लिए इनकी बीच का contact देख लिजिए इनके बीच का सम्मंद देख लिजिए दोस्तों पता तले का 7 की table है साथ का पहाड़ा है साथ एक हमसा साथ 214 साथ यहाथ 25 तो 35 35 जोड़ेंगे दोस्तों कितना आएगा 230 आएगा 230 अगला प्रश्ण की तरफ चलते हैं 170 के बाद 166 है माइनस चार है माइनस आठ है माइनस बारे है दोस्तों माइनस 16 है क्या करें किसका पाड़ा है सोच लीजिए चार का पड़ा है 4 एकम 4 4 दुनिया चारती है बारे 4 चोगों 16 तो 4 पंजे 20 माइनस 20 होगा दोस्तों 110 आपका अंसर है 110 110 इधर देखते हैं दोस्तों प्लस 45 है प्लस 36 होगया यहापर प्लस 27 है यहापर 45, 36, 27 आगे क्या होगया यहापर किसका पाड़ा है 9 का घड़ते हुए क्रम में घड़ते हुए क्रम में 9,5, 45, 9,4, 36, 9,3, 27, 9,2, 18 उल्टा हो रहा है दोस्तों उल्टा प्लस 18 करेंगे तो 236 आएगा 236 तो यह है पाचवा प्रकार दोस्तों पहाड़े की रूप में अंतर पहाड़ा बोला है उसने पहाड़े की रूप में बढ़ता हुए क्रम भी चलता है दोस्तों और घड़ता हुए क्रम भी चलता है अब हम next अगला प्रकार देखते हैं छटा प्रकार और जिसका नाम है दोस्तों दुगना अंतर दुगना अंतर डबल अंतर चलेगा पाड़े के अंतर जो इसी प्रकार का है यहां पर पाड़ा बुलाए यहां डबल होगा डबल कंडिशन होगी पहला प्रश्ण देख लेते हैं हुआ है कि साथ है दस है सोला है अठाइस है कि मावन है कि अप्रेश्ण बात रखने हैं कि दूसरी कंडिशन देखते हैं कि एक सो नो है कि एक सो एक क्यासी है कि दो सो सत्रा है कि दो सो पैंटीस है और दो सो चावाली से प्रेश्ण बात चक्रेश्ण कि एक सो पिछासी है कि एक सो पिछासी है कि एक सो पच्पन कि एक सो पंद्रा प्रश्ण बात चक्रेश्ण एक और देख लेते हैं तीन सो बीस तो तो सुसाट 236 222 215 और कुश्चन मार्क्स देखे दोस्तों ध्यान से देख लीजिए 320, 264, 236, 222, 253 आराम से इन प्रश्णों को देखिया हुआ क्या है इनके बारे में आप देखिये उतार लीजिए इनको और देखिये इसमें कौन सी क्रिया चली है किस प्रकार का कॉंटेक्ट हो रहा है ये सारी चीजे दोस्तों हमको दिहान रखनी है लगाए दिमाग चेक करें इधर देखिए दोस्तों प्लस बैतर है अब इतनी बड़ी सिंख्या जोड़ने में दोस्तों बहुत समय लगता है तो इसलिए केलिकरिशन आपकी फास्ट होगी आपका मैंड बिल्कुल काम करेगा दोस्तों मैंड काम करना ही चाहिए प्लस शत्तिस होगी दोस्तों 186 में 36 जोड़नेंगे देख लिजीए इस सितिक कौन सी बनेगी 271 बनेगा ने बनेगा बिल्कुल बनेगा 6 और 1 7 8 3 11 बिल्कुल प्लस अठारा है प्लस नो है अब क्या करें तो हैतर का आदा चतिस का आदा अठारा का आदा नो का आदा साढ़े चार साढ़े चार प्लस होगा दोस्तों काड़े चार प्लस होगा और 245 में 4 प्लस कर दो 248 आ गया और आदा और जोलना है तो 248.5 248.5 248.5 है 248.5 नेश्ट पद इसके बाद में 245 के बाद जो होगा क्या होगा दोस्तो प्लस 4.5 नो का आदा होगा 4.5 और 244.5 जोड़ो गया तो 248.5 इदर देखिए माइनस 5 है माइनस 10 है दोस्तों माइनस 20 हो गया माइनस 40 हो गया क्या होगा माइनस 80 होगा कितना आएगा 35 35 35 जोड़ोगे तो अब देख लिए एक सुपंद्रा आ रहा है कि इदर देखिए दोस्तों माइनस हुआ है कितना हुआ माइनस 56 जोड़ोगे देख लो आप इसमें यह जोड़ोगे देख लिए तो सही नहीं तो गलत है बिल्कुल सही है माइनस 28 है माइनस 17 है माइनस 7 है तो माइनस 3 होगा दोस्तों आधा होगा 56 का आधा 28 28 का आधा 14 14 का आधा 7 7 का आधा साड़े 3 साड़े 3 घटाएंगे साड़े 3 घटाओगे कितना आएगा दोस्तों 211.5 आएगा क्या आधा सब्सक्राइब अब यह दोस्तों आपका च्छटा प्रकार होता है दुगना अंतर अब हम बात करते हैं तो बैद कर नाम है दोस्तों अभाज्य संक्या अंतर अभाज्य संक्या अंतर बहुत ट्रेटपुन पर कार है वी अभाज संहिए और भाज दो्चीज़ है दोस्तों आप ठो आ का मतलब नहीं भाज चुक्सी भी संख़्या से भिभाजित नहीं होती है दोस्तों उन्हें कहते हैं अभाजी सिंग्या अभाज सिंग्या वंतर चलेगा पहला प्रश्ण जान दीजिए दो तीन पांच साथ कुष्ण मार्क्स दूसर प्रश्ण देख लीजिए 20, 22, 25, 30 और 37 और प्रश्ण वाचक तीसरे प्रश्ण की बात करते हैं 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 43, 44, प्रश्ण वाचक तीसरे रहेगा मामला है एक सबाल उड़ दिख लेते हैं इसका प्रश्ण वाचक देखते हैं अब ये तो करम चला है यहां बहुत बड़ी गलती होती है दोस्तों अपन जल्दबाजी में 9 लिख देते हैं दो के बाद 3, 3 के बाद 5, 5 के बाद 7 करम चल रहा है विसम सिंख्या का होता तो 9 आता एक 3, 5, 7 होता तो यहां पर 2 से स्टार्ट हुआ है अबाज सिंख्या है सबसे चुटी अबाज सिंख्या है 2 होती है 2 से स्टार्ट होती है अबाज सिंख्या है सबसे चुटी अबाज सिंख्या है 2 होती है 2 के बाद 3, 3 के बाद 5, 5 के बाद 7 तो 7 के बाद क्या आएगा तो 11 यहां प्लस तीन है यहां पर प्लस पांच प्लस साथ दो तीन पांच साथ क्या करें दोस्तों वहीं ग्यारे वाली कंडिशन अटालीस आइगा अंसर यहां पर अटिस में ग्यारा जोड़ेंगे तो अटालीस आंसर है इधर देखे सत्रेक बाद 19 प्लस दो करें प्लस चार करें प्लस चे करें प्लस दो करोगे प्लस चे हो गया दो चार शेवाला कॉंसर खता में इसा पर नहीं चल रहा तो क्या दरेक्ट भी कंडिशन चलती है जरूरी न बिना प्लस चेबी प्रस्ट मन जाता है बिना प्लस प्रस्ट के प्रस्ट कैसा बन गया करम संक्या आवा क्रम सत्रेक बार अबस तो उन्निस मैंस के बाद तीज प्र इस टीज परूंस के बाद 11-5-7-11-11-11-42 12 आएगा कितना ऻों कितना जुट्थ करेंगे तो 22 मारा अन्सर है साथ माप्रम दोस्तों पूरा हुथ इस प्रकार से अब देखेंड़े दोस्तों आठ फाल प्रकार आठ प्रकार क्या पाया हम से इस आध हम प्रकार अब इसन्ग का मुद्थ या आवशीं कि प्रकार का नाम है दोस्तों एक आंतर संक्या क्रम एक आंतर संक्या क्रम संक्या क्रम एक आंतर क्या होता है एक आंतर बैसे एक आंतर होता है एक आंतर फिर भी प्रश्न के बाद जाम से समझते हैं पहला प्रश्न एक सोठारा एक सो तेवीस एक सो तेटीस प्रश्न वाचक प्रश्न वाचक और 148 अब यहां पर प्रश्ण बाश्य जरूर निया कि बाद में दे पहले दिया बाद की संख्या आपके पास है यहीं संंख्या है प्राश्य में ध्यार रहें यहां तक फ्रक्ष्ण है यह पूरी श्रीज यह चलनी चाहिए दूसरी कंडिशन 35, 42, 53, 50, 51, 78, प्रश्णवाचा, दो प्रश्णवाचा देतेता हैं, कभी-कभी दो दो भी देतेता हैं, दो दे दिये एक समय, 135, 120, 123, 114, 111, 102, और ये दो प्रश्णवाचा देती हैं, दोस्तों, इन तीन प्रश्णवाचा देखेंगे, कि एक अंतर सिंक्यक्रम होता क्या है, उताले जी आप इनको, एक अंतर सिंक्यक्रम को, अच्छा देखेंगे, कि एक समय, ये ये दो लोग चेक करते हैं, एक सो ढारे काद एक सो तेवीज, प्लस पाच, प्लस दस, अब देखेंगे, कि पाँच के बाद दस, अब हमारे मन में कौन कौन से विचार आएंगे एक तो आएगा पांच दस पंद्रे कर दे अगर पंद्रे कर दोगे यहापर तो 148 यहीं पर आ जाएगा तो फिर इन दोनों के बीच में कुछ गैप बचेगा क्या नहीं बचेगा दोस्तों इसलिए कोई ऐसी इस्तिति आप सो की प्लस पांच सी दोस्ति की इसी प्रकार से सिरीर चलेगी दोस्तों और देख लीजें हाप लस्तस क्या रहे प्लस साथ अ difference क्या रहे प्लस साथ ड्ससटेद्स्थट्स ग्यारे जोड़ें कितना है यहाए दोस्तों नाबसी आए और इधर बापस प्लस साथ करेंगे तो 96 आएगा 96 96 आएगा अगला पत कुन सा है दोस्तो 96 श्यान में श्यान में है अगला पत इधर देखिए दोस्तो माइनस नो हो रहा है और माइनस तीन हो रहा है और माइनस नो हो रहा है माइनस कि आए मिर माइनस तीन अबभर करेंगे 99 का फूर इस do प्रकार iç होड़ करेंगे एक बाली कजिशन चलती हम बात करते है नमापरकार्ट सेखरी महत्रूमिगत प्रकार में शिर्ट कुर्प अंत्र 2 9 16 25 प्रश्ण वैसे दिखते हैं कि 110 111 MP1 24 एक सो चालीस प्रश्ण वाचक तीसरा प्रश्ण देखते हैं 115 151 176 192 प्रश्ण वाचक तोते सवाल की बात करें 220 220 219 250 206 190 पर यह कुछन मार्स लगाते हैं तो यह बर्ग संक्या और सम्मंदी प्रश्ण है दोस्तों बर्ग संक्या अंतर चलेगा यहां पर बर्ग संक्या अंतर चलेगा आप अभ्यास कीजिए अभ्यास करोंगे दोस्तों श्रीज टोपिक आपका बहुत बहुत्रीन टोपिक बन जाएगा और स्रीज टोपिक इस प्रकार का टोपिक है इस वो प्रश्णों को हल करने मज़ा आता है लें मजा दोस्तों कब आएगा इसको प्रश्णों को अल करने में मजा केवल एक ही कंडिसन में आएगा यहाँ पर कि जब हम प्रश्णों के उत्तर आते रहेंगे तो मजा आएगा और उत्तर नहीं आएगे तो निस्ट दिल्स तो हमको दिक्कत आएगी देखते हैं देखो यहाँ पर दो नियम बता रहा हूं मैं कभी कभी क्या होता है प्रेस्ट में एक ही प्रेस्ट में एक से अधिक नियम लग जाते हैं एक सधी क्रिया लग जाती है लेकिन एक सधी क्रिया लगेगी उत्तर सेम आएगा उत्तर अलग आएगा तो एक उप्सन मे में लिए ordered दिख रहा है दो गळगया यह द्यालर्ग है और यह चार पर यह पांच नो अब अब इनके बीच का संबन देख लो आप बिसम संग के अंतर में आपको बता चुपा हूँ प्लस तीन प्लस पांच प्लस साथ प्लस नो तो प्लस ग्यारे होगा और 25 में प्लस ग्यारा करेंगे तो 36 आएगा नहीं आएगा बिल्कुल आएगा इसका मतलब प्लस वाले कंडिश है यह चार का वर्ग है तो आगे यदि बढ़ेंगे तो वही पांच का वर्ग मतलब 25 जुड़ना चाहिए दोस्तों 25 जुड़ेगा कितना आएगा यहां पर 165 इदर देखते हैं तो उसको कितना जुड़ा है 36 जुड़ गया फिर 25 जुड़ा है फिर 16 जुड़ा है अब यह यहां पर देखते हैं होगा किया है आपको पता चेका वर्ग है यह पांच का वर्ग है यह चार का वर्ग है ये देख लिए एक का वर्ग है ये दो का वर्ग है ये तीन का वर्ग है ये चार का वर्ग है आप करेंगे पांच का वर्ग पत्चीस गटाएंगे दोस्तों पत्चीस गटाएंगे कितना आएगा एक सो पैसेट आएगा एक सो पैसेट आएगा एक सो पैसेट बिल्कुल सही उ प्रकार पहले का अंतीम प्रकार है दस प्रकार दसों प्रकार में प्लस माइनस ही देखा अभी तक गुणा भाग नहीं देखा गुणा अगली कंडिसम देखेंगे घंसंक्यांतर इतने दस प्रकार पन्डे के बाद में आपको लगेगा कि आप स्रीज के 50% परशनों के उत्तर दे सकते हैं वहाँ पपछास प्रसन परशनों के उत्तर दे सकते हैं दस प्रकार पंडे कि बाद पहला परशन एक तीन एक आठ इस Origin 25 स्रिष्ण बाच्ण दूसरा प्रस्ट एक सो दास, एक सो ग्यारा, एक सो उन्नीस, एक सो च्यालेस, दो सो दास, प्रश्न वाचत, तीसे प्रस्ट की तरह बढ़ते हैं, तीसे प्रस्ट में क्या हुआ है? पान सो बीस, पान सो उन्नीस, पान सो ग्यारा, चार सो चोरासी, चार सो बीस, दो सो पिच्चान में प्रश्न वाचत, एक प्रस्ट वोड़ देख लेते हैं, एक सो आठ, तीन सो चोबीस, चार सो उन्न चास, पान सो तेरे, पान सो चालेस, प्रश्न वाचत, उतार लेजिए दोस्तों, देखिए, वा क्या है, आराम से देखिए प्रस्ट को, आराम से देखिए, यह आपका पहला प्रकार कंप्लिट होता है, पहले के दस प्रकार थे, दस प्रकार कौन कौन से थे, आप फोड़ा माइंड में आपको रखना है, समांतर सिंख्या क्रम पहला प्रकार, दूसरा प्रकार बढ़ता एबम घड़ता सिंख्या क्रम, तीसरा प्रकार था दोस्तों सम सिंख्या अंतर, चोथा प्रकार बिसम सिंख्या अंतर, पांचवा प्रकार था आपका दोस्तों आवाज सिंख्या अंतर, पहाड़े के रूप में अंतर, चटा प्रकार था आपका दुगना अंतर, साथमा था आवाज सिंख्या क्रम, और नवा प्रकार बर्ग सिंख्या अंतर, और दोस्तो तो दस्मा प्रकारफा आपका गंसंक्या अंतर सब्सक्राइब है हुआ अगर आपको जन संक्या क्या है कै यहां पर इमये अगर याद नहीं होती लिए इस गंसंक्या हुटी तो लिए घंस स्बसक्राइब आने प्लसयूंट दोस्तों प्लस आट हो रहा है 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 एकका गन है यह तीन का गन चार का गन है अब क्या करें पांच का गन 125 जुड़ेगा दोस्तों 125 जुड़ेगा तो 335 है दोस्तों 335 इधर क्या करें माइनस एक करें माइनस आठ करें माइनस 27 करें, माइनस 64 करें, दोस्तों, माइनस 125 हो रहा है, 125, देख लिए, और एक का गन, दो का गन, तीन गन, चार गन, पांच गन, तो छे का गन, माइनस 216, 216, 79, 79, और इधर देखेंगे दोस्तों, प्लस 216, प्लस 125, प्लस 64, प्लस 27, क्या हुआ इसमें, 6 का गन, प्लस, पांच का गन, प्लस, चार का गन, तीन का गन, और दो का गन, यानि 8 प्लस होगा, और 8 प्लस होगा, दोस्तों कितना आएगा, पांसो, 48 आएगा, पांसो ओटालिस, शे का गन, पांस का गन, चार का गन, तीन का गन दोकाखन तो इस पेकार दोस्तों हम कह सकता हैं कि स्रीज टोपिक में परेशानी नहीं है एक ही परेशानी है कि क्यल्कुलेशन इसके लिए क्या खरे जड़ी बुटी नहीं है और लिक्स बॉनवीटा से काम निच चलेगा क्यल्कुलेशन फास्ट नहीं होगी करेंगे लिए यह की तरीका है और फ्री का तरीका है वह है अभ्यास प्रक्टिस करो प्रक्टिस जदा-जदा कीजिए दोस्तों और प्रक्टिस करोगे तो आपको स्रीट ट्रापिज में दिक्कत नहीं आएगी आगे वीडियो में देखेंगे गुणावाली क्रियाएं इसपर परकार पकार से आते हैं ये सारी चीजै जो हैं वो अगरमे अगले वीडियों धोस्टों तब तक के लिए है कि मस्कार बहुत-बहुत धन्यवाद और आप उंहें अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो तुरंद वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें जिसे सबी वीडियो आप तक पहुंच सकें बहुत बहुत धन्यवाद